नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel पर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। साथियों, जैसा कि अपना कल सेशन शुरुआत की थी रीट भर्ती परीक्षा से संबंधित लेवल फर्स्ट और सेकंड के लिए, तो साथियों कल के सेशन के दौरान मैंने आपको जो सिलेबस बताया था उस सिलेबस के अनुसार आज अपनी क्लास यथावत रखते हैं। तो साथियों आपने कहा था कि हम पहले पार्ट सबसे पहले पढ़ेंगे पार्ट नंबर ए। तो साथियों आज मैं पार्ट नंबर ए शुरू करने जा रहा हूं, जिसमें साथियों अपन पढ़ेंगे गणित विषय के बारे में। इनकी पार्ट नंबर ए था विषय संबंधित था, तो आज हम पढ़ेंगे साथियों गणित विषय, क्योंकि अपन गणित विषय का अध्ययन कर रहे हैं, गणित विषय की शिक्षण विद्या पढ़ेंगे। तो सबसे पहले साथियों आज अध्ययन करेंगे गणित विषय के बारे में। साथियों आपसे ज़्यादा समय नहीं मांग रहा हूं, आप अपना 10 या 15 मिनट का समय इस वीडियो के लिए अवश्य निकालें और वीडियो को पूरा देखें। साथियों 100% आपके लिए जो चीज़ उपयोगी है वही इस वीडियो में बताई गई है। वीडियो पूरा देखने के बाद में साथियों आप अपना अमूल्य सुझाव कमेंट में मुझे अवश्य देवें। देखिए साथियों, गणित शिक्षण में पहला टॉपिक मैंने पढ़ा है, पहला टॉपिक है उसके बारे में अध्ययन करते हैं। तो पहला टॉपिक साथियों यही था कि गणित शिक्षण की यानी कि गणित विषय की या गणित की उत्पत्ति कहाँ से हुई और इसका अर्थ क्या है। उत्पत्ति और अर्थ के बारे में मैंने बात की थी कि सबसे पहले हम पढ़ेंगे उस विषय की उत्पत्ति कैसे हुई और उस विषय का अर्थ क्या है। तो देखिए साथियों, उत्पत्ति के बारे में अपने को दो मान्यताएं याद रखनी है। पहली मान्यता पढ़ते हैं साथियों भारतीय भारतीय दृष्टिकोण के अनुसार। इनकी साथियों अपनी भारतीय दृष्टिकोण क्या है और इस भारतीय दृष्टिकोण के अनुसार गणित विषय की उत्पत्ति कैसे हुई, तो पढ़ते हैं भारतीय दृष्टिकोण। तो साथियों भारतीय दृष्टिकोण के अंदर ये बताया गया है कि गणित विषय बहुत पुराना विषय है जिसको ऋग्वेद से चलता हुआ माना जाता है। इनकी गणित विषय का उद्भव या गणित विषय का विकास ऋग्वेद से, इनकी वैदिक काल से चला आ रहा है। और भारतीय दृष्टिकोण में साथियों ये बात बताई गई है कि गणित विषय है जो संस्कृत भाषा के, गणित विषय संस्कृत भाषा है साथियों, अब गणित विषय संस्कृत भाषा के गण धातु से हुआ है। इनकी गणित शब्द जिसका साथियों गणित शब्द है वो संस्कृत भाषा के गण धातु से इसकी उत्पत्ति मानी गई है, गण धातु। इन तो आपको साथियों पूछा जा सकता है कि भारतीय दृष्टिकोण के अनुसार गणित शब्द कौन सी भाषा का है, तो संस्कृत भाषा का है, गण धातु से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है साथियों गणना करना। यही भारतीय दृष्टिकोण है।
भारतीय दृष्टिकोण के अनुसार गणित विषय, गणित शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई? तो गणित शब्द की उत्पत्ति साथियों वो ये आपकी संस्कृत शब्द, संस्कृत भाषा से गण धातु से हुई है, जिसका अर्थ होता है गणना करना। इसी प्रकार साथियों एक और मान्यता अपने को पढ़नी पड़ती है, तो गणित विषय की उत्पत्ति से संबंधित एक मान्यता दूसरी देखिए। दूसरी साथियों मान्यता है वो है पाश्चात्य मान्य दृष्टिकोण। पाश्चात्य दृष्टिकोण के अनुसार साथियों क्या है देखिए, तो पाश्चात्य दृष्टिकोण में साथियों अपने को पढ़ना है पाश्चात्य दृष्टिकोण। तो साथियों पाश्चात्य दृष्टिकोण में गणित विषय की उत्पत्ति कहाँ से हुई, कैसे हुई, तो देखिए। तो साथियों इसके अंदर क्या कहा गया है कि ये एक गणित को अपन इंग्लिश में कहते हैं मैथमेटिक्स, और पाश्चात्य दृष्टिकोण ये कहती है कि ग्रीक या यूनानी भाषा, ग्रीक या यूनानी भाषा का शब्द था एक मैथामेटा, इनकी ग्रीक या यूनानी शब्द एक साथियों है, ग्रीक भाषा है या यूनानी भाषा, दोनों में से आपको एक ऑप्शन मिलता है। तो ग्रीक या यूनानी भाषा का साथियों शब्द है मैथामेटा, तो मैथामेटा से इनकी शब्द है मैथामेटा, इस मैथामेटा से साथियों आपके गणित एक गणित विषय की उत्पत्ति हुई है, मैथामेटा से हुई है, जिसका अर्थ साथियों इसका भी अर्थ यही है, मैथामेटा शब्द का अर्थ है गणना करना, गणना करना। और साथियों गणित का यदि आपको विशेष अर्थ पूछे तो गणित का विशेष अर्थ होता है साथियों गिनती करना, गिनती करना। तो साथियों क्या होता है कि गणना करना या गिनती करना, इस संबंध में जो पाश्चात्य दृष्टिकोण है ये दोनों बात बताता है। तो अपने गणित विषय की उत्पत्ति और गणित विषय के अर्थ के बारे में अपने को दो दृष्टिकोण विशेष रूप से इंपॉर्टेंट रहते हैं। भारतीय दृष्टिकोण के अनुसार तो गणित भाषा की उत्पत्ति संस्कृत से हुई है, जबकि जो पाश्चात्य दृष्टिकोण है इसके अनुसार गणित शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा या यूनानी भाषा के मैथामेटा शब्द से हुई है। इंग्लिश में अपने किसको कहते हैं मैथमेटिक्स। इसका अर्थ होता है गणना करना। तो साथियों दृष्टिकोण के बारे में अपने को दो बातें याद रखनी है जो मैंने आपको बता दी है। आगे बढ़ते हैं तो आगे क्या है कि अगला जो अपना टॉपिक है साथियों मैंने बताया था अर्थ उत्पत्ति के बाद में परिभाषाएं। परिभाषा में साथियों मैंने आपको एक इससे सेशन शुरुआत करने से पहले एक वीडियो मैंने बना रखा है जिसमें कम से कम पाँच सात लगभग दस परिभाषा उसमें पढ़ी थी। कुछ और इंपॉर्टेंट परिभाषाएं जो मैं इस सेशन में बता रहा हूँ। तो सबसे इंपॉर्टेंट साथियों परिभाषा अपनी पूछी जाती है, वो पूछी जाती है हब्स की, यानी कि हब्स ने गणित की क्या परिभाषा दी थी। तो साथियों हब्स ने गणित की परिभाषा दी थी, तो मैं इसका एक शॉर्टकट आपको तरीका बताता हूँ याद करने का। तो साथियों हब्स ने गणित को पत्थर माना है। क्या माना है? गणित को पत्थर बताने वाले वैज्ञानिक कौन है? तो हब्स थे। गणित पत्थर के समान विषय है, पत्थर के समान विषय है।
गणित पत्थर के समान विषय है। साथियों, इसकी पूरी परिभाषा भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अपने को एक शॉर्टकट ट्रिक याद रहती है तो हम उस परिभाषा को आराम से समझ सकते हैं। साथियों, अब उसने बताया कि गणित एक पत्थर के समान विषय है। जिस प्रकार पत्थर किसी औजार को तेज करता है, उसी प्रकार गणित मानव मस्तिष्क को भी तेज करती है। यानी कि पत्थर के समान क्यों बताया? क्योंकि उन्होंने कहा था गणित उस पत्थर के समान है जो पत्थर किसी औजार को जिस प्रकार से तेज करता है, यानी उनको धार देता है, उसी प्रकार गणित मानव मस्तिष्क को तेज करती है। ये है उनकी पूरी परिभाषा। तो अपने को साथियों शॉर्टकट ट्रिक याद रखनी है। शॉर्टकट ट्रिक्स यही है कि गणित को पत्थर मानने वाले कौन थे? तो गणित को पत्थर मानने वाले थे हब्स। अगली साथियों परिभाषा पढ़ते हैं अपन, दूसरी परिभाषा पढ़ते हैं। तो दूसरी परिभाषा साथियों थी वेदांग जी की। किसकी थी? तो दूसरी परिभाषा थी वेदांग जी की। तो वेदांग जी ने साथियों क्या कहा था? तो देखिए वेदांग जी ने साथियों ये कहा था कि वेदांग जी ने क्या, मैंने बता दूं, इसको मैं शॉर्टकट लिखता हूं। तो इन्होंने कहा था गणित विज्ञानों में सर्वश्रेष्ठ है, गणित विज्ञान में सर्वश्रेष्ठ है, विज्ञान में सर्वश्रेष्ठ। इनके साथियों गणित को विज्ञान के अंदर सर्वश्रेष्ठ माना है, या अपन ऐसा भी कह सकते हैं कि विज्ञान के अंदर गणित शिरोमणि विषय है। गणित कैसा विषय है? शिरोमणि विषय है। साथियों मैं आपको इसको भी अभी याद दिलाऊं, याद कराऊंगा, आपको हाथों हाथ याद कराऊंगा, इसकी भी ट्रिक बताएंगे अपन। इनके वेदांग जी ने गणित को विज्ञान का, विज्ञान के अंदर सर्वश्रेष्ठ स्थान दिया है। या वेदांग जी ने यह कहा है कि गणित समस्त विज्ञानों में शिरोमणि है। जैसे देखिए साथियों, शिरोमणि से आपको वेदांग जी से आपको याद रखना है कि वेदांग जी ने पूरी परिभाषा ये बताई थी कि जिस प्रकार सांप के सिर पर मणि और मयूर के सिर पर मुकुट का स्थान है, यानी कि जो स्थान सांप के सिर पर मणि का है, जो स्थान मयूर के सिर पर मुकुट का है, वही स्थान विज्ञान में गणित का है। ये परिभाषा है उनकी पूरी। तो साथियों वेदांग जी ने कहा था कि जो स्थान सांप के सिर पर मणि का है और जो स्थान मयूर के मुकुट पर, मयूर के सिर पर मुकुट का है, वही स्थान गणित में विज्ञान का है। तो साथियों क्या होता है कि अपने को ज्यादा लंबी चौड़ी परिभाषा लिख करके किताब में लिखी हुई मिलती है, अपन क्या करते हैं वही परिभाषाएं पढ़ते हैं, पढ़ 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 के हम साथियों पढ़ने की रटने की आदत पड़ चुकी है। लेकिन एक थ्योरेटिकल इनकी अपन थ्योरेटिकल तो पढ़ते हैं, प्रैक्टिकल नहीं करते हैं कभी भी। प्रैक्टिकल साथियों ये होता है कि जैसे वेदांग जी ने क्या कहा, वेदांग जी ने कहा सर्वश्रेष्ठ और श्रेयमणि, शिरोमणि। अब सर्वश्रेष्ठ और शिरोमणि से आप परिभाषा पूरी बना सकते हैं कि सर्वश्रेष्ठ मतलब सबसे उत्तम, सबसे ऊपर, शिरोमणि सबसे सिरों में मणि, यानी कि सांप के सिर पर मणि का जो स्थान है वही स्थान विज्ञान में गणित का है। आगे बढ़ते हैं साथियों तीसरी परिभाषा की ओर। तो तीसरी परिभाषा साथियों अपने देने वाले वैज्ञानिक थे वो थे अपने किसका पढ़ा, हब्स का पढ़ा, वेदांग का पढ़ा। तीसरी थी साथियों अपनी थी वो थी प्लेटो के अनुसार, प्लेटो। तो प्लेटो जी ने साथियों गणित की दो परिभाषाएं दी। प्लेटो जी ने गणित की दो परिभाषाएं दी। पहली तो साथियों उन्होंने परिभाषा दी थी कि गणित अपने मस्तिष्क को चेतन अवस्था में लाता है। क्या करता है? चेतन अवस्था की परिभाषा दी थी। और दूसरी परिभाषा दी थी साथियों, वो दी थी ज्यामिति की परिभाषा। क्या परिभाषा दी थी? ज्यामिति की। मैं शॉर्टकट लिख रहा हूं लेकिन पूरा बोल रहा हूं, आप आराम से सुन के लिख सकते हैं। प्लेटो जी ने साथियों गणित की दो परिभाषाएं दी। पहली परिभाषा दी थी चेतन अवस्था। चेतन अवस्था की परिभाषा का मतलब है, उन्होंने कहा था कि गणित मानव के मस्तिष्क को, गणित मानव के मस्तिष्क को तेज करता है, यानी कि गणित मानव के मस्तिष्क को विकसित करता है और इससे मानव का मस्तिष्क अचेतन अवस्था से चेतन अवस्था में आ जाता है, यानी कि अमूर्त अवस्था से मूर्त अवस्था में आ जाता है, या अपन कह सकते हैं कि तर्क करने की शक्ति उत्पन्न हो जाती है। साथियों प्लेटो जी ने बहुत अच्छी गणित की डेफिनेशन दी थी कि उन्होंने कहा गणित मानव के मस्तिष्क को तेज करता है या विकसित करता है, जिससे मानव का मस्तिष्क अचेतन अवस्था से चेतन अवस्था में आ जाता है। दूसरी परिभाषा साथियों उन्होंने बताया था, उन्होंने कहा था कि जो विद्यार्थी ज्यामिति को नहीं जानता है, ज्यामिति को नहीं समझता है, वह इस विद्यालय में एडमिशन या इस विद्यालय में नहीं आ सकता। यानी कि इन्होंने कहा था कि जो विद्यार्थी या जिस विद्यार्थी को ज्यामिति का ज्ञान नहीं है वह विद्यार्थी इस विद्यालय में नहीं आ सकता। तो साथियों अपने कुल चार परिभाषाएं पढ़ी। पहली पढ़ी हब्स की, हब्स ने माना पत्थर। दूसरी पढ़ी वेदांग जी की, वेदांग जी ने माना शिरोमणि। तीसरी पढ़ी प्लेटो जी की, प्लेटो जी ने साथियों चेतन अवस्था के बारे में बताया, इनकी अचेतन से चेतन अवस्था के बारे में, और ज्यामिति नहीं जानते हैं तो विद्यालय में नहीं आ सकते। यानी कि कुल चार परिभाषाएं अपने पढ़ ली। साथियों कुछ छोटी छोटी और परिभाषाएं हैं, तो देखिए छोटी छोटी परिभाषा साथियों सबसे पहले इसके बाद चार नंबर वैज्ञानिक पढ़ते हैं गॉस के अनुसार। तो साथियों गॉस ने बहुत अच्छी परिभाषा दी और गॉस ने बताया कि गणित विज्ञान की रानी है।
गॉस ने क्या कहा? तो गॉस ने कहा गणित विज्ञान की रानी है। तो गॉस गॉस ने किसको क्या कहा? तो गॉस ने कहा साथियों कि गणित विज्ञान की रानी है। इनकी तो आपको बहुत अच्छी परिभाषा, छोटी सी परिभाषा है, विज्ञान को विज्ञानों की रानी या गणित को विज्ञान की रानी कहने वाले कौन थे? तो थे हमारे गॉस जी। अगली साथियों परिभाषा पढ़ते हैं तो अगली परिभाषा साथियों पांच नंबर दिए थे अपनी परिभाषा, वो देने वाले थे बेल। साथियों बेल ने परिभाषा दी थी कि गणित विज्ञान का नौकर है। क्या है? गणित विज्ञान का नौकर है। तो ये परिभाषा देने वाले साथियों अपने वैज्ञानिक थे, वो थे बेल जी। यानी कि अपने अपने को साथियों एग्जाम फाइट करना है, न कि यहाँ पर कोई कोई थ्योरेटिकल अपने अपने कोई लिखित पेपर नहीं है, अपने ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर है। तो अपने को अपनी परिभाषा का सही आंसर पता होना चाहिए। तो गॉस ने कहा था गणित विज्ञान की रानी है और बेल ने कहा था गणित विज्ञान का नौकर है। इसी प्रकार साथियों हैगवैन ने कहा था, इनकी एक हैगवैन वैज्ञानिक थे हैगवैन, तो हैगवैन ने साथियों कहा था, या हॉगवैन कह सकते हैं अपन, हॉगवैन, एक मिनट में नाम थोड़ा सही कर देता हूं। इनकी अगली परिभाषा हम पढ़ते हैं, वो पढ़ते हैं हॉगवैन के अनुसार। हॉगवैन, तो हॉगवैन ने साथियों कहा था गणित संस्कृति और सभ्यता का दर्पण है। क्या कहा था? दर्पण बताया था। संस्कृति और सभ्यता का दर्पण क्या है? तो गणित है। तो हॉगवैन ने साथियों दर्पण शब्द पर जोर दिया और कहा कि गणित विषय है जो वो संस्कृति और सभ्यता का दर्पण है। इनके साथियों अपने तीन परिभाषाएं पहले पढ़ी, हब्स की, वेदांग जी की और उसके बाद प्लेटो जी की पढ़ी। उसके बाद साथियों गॉस ने कहा गणित विज्ञान का नौकर रानी है, बेल ने कहा गणित विज्ञान का नौकर है और हॉगवैन ने कहा गणित संस्कृति और सभ्यता का दर्पण है। इसके बाद में साथियों अगली परिभाषा पढ़ते हैं डट्टन की। तो डट्टन जी ने साथियों क्या बताया? तो डट्टन जी ने बताया कि गणित है जो तर्क संगत करना या तर्क संगत कर, विचार करने का मार्ग है। डट्टन जी ने कहा साथियों कि गणित तर्क संगत विचार है, यानी कि गणित को तर्क संगत बताने वाले थे वो थे डंटन। गणित तर्क संगत करने वाला विचार है। यानी कि साथियों यहाँ से डट्टन जी की परिभाषा आपके सामने आती है, वही आती है। इन्होंने बताया कि गणित तर्क संगत करने का एक विचार है या तर्क संगत विचार है। इसके बाद में साथियों लास्ट परिभाषा थी जॉन लॉक की। तो जॉन लॉक ने क्या बताया था? तो देखिए जॉन लॉक ने कहा गणित वह मार्ग है गणित वह मार्ग है जिस मार्ग पर चल करके विद्यार्थी अपने मस्तिष्क में तर्क संगत सोच उत्पन्न कर सकता है। यानी कि जॉन लॉक ने गणित को मार्ग बताया और कहा कि गणित वह मार्ग है जिस मार्ग पर चल करके मनुष्य अपने मस्तिष्क में तर्क संगत विचार उत्पन्न कर सकता है। तो साथियों, कुल मिलाकर के तीन परिभाषाएं पहले पढ़ी, फिर यह साथियों चार नंबर गॉस, पांच नंबर बेल, छह नंबर हॉगवैन, सात नंबर डट्टन और आठ नंबर जॉन लॉक ने के अनुसार। यानी कि हमने साथियों आठ परिभाषाएं आठ आज पढ़ी और दस परिभाषाओं का साथियों एक वीडियो मैंने बना रखा है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं इस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, यदि आपने नहीं देखा है तो वहां से देख लेना। तो साथियों, आज का सेशन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके आपका अमूल्य सुझाव, आपका अमूल्य प्यार अवश्य दें और इस सेशन को यदि आपने पसंद किया तो लाइक अवश्य करें और अधिक से अधिक छात्रों तक इस सेशन को शेयर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।